आपके सामने JEE Mains 2023 का अल्टरनेटिव करंट का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन JEE Mains 2024 के लिए भी ये क्वेश्चन है। A capacitor of capacitance 150 microfarad is connected to an alternating source of EMF given by E is equal to 36 sin 120 pi omega t volts. The maximum value of current in the circuit is approximately equal to, और हमको ये अप्रॉक्सीमेट आंसर के लिए ऑप्शन दिए हुए हैं one by root two ampere, two root two ampere, root two ampere और टू एम्पियर। तो दोस्तों चलिए हम देखते हैं कि हम कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारे पास एक कैपेसिटिव सर्किट है जिसमें आपके पास जो कैपेसिटर है उसका जो कैपेसिटेंस है वो आपका क्या है 150 म्यू एफ है, और ये जो आपका ई एम एफ है वो दिया जा रहा है E naught sine omega T से। तो फिर दो, दोस्तों आप जानते हैं कि जो आई जो हो, होता है वो इन अ कैपेसिटिव सर्किट आपका होता है E naught by X C, I max जो होता है जो मैक्सिमम करंट होता है, और जो I R M S होता है वो होता है E R M S upon X C. तो हमें अभी आई नॉट की बात करनी है, I max की बात करनी है। तो फिर दो, दोस्तों अब एक्स सी तो दोस्तों क्या होता है, एक्स सी हमारा वो होता है दोस्तों वन बाई ओमेगा सी, और इसको दोस्तों हम कहते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस। जो काम दोस्तों रेजिस्टेंस का होता है एक नॉर्मल डीसी सर्किट में, वही हमारा इसमें काम होता है कैपेसिटिव रिएक्टेंस का। तो जैसे हम I equal to V by R करते हैं वैसे हम करते हैं I naught is equal to E naught by X C, यानी कि मैक्सिमम का करंट जब हमको निकालना होता है। और दोस्तों एक्स सी की वैल्यू हमारी होती है वन बाई ओमेगा सी। हमको तो दोस्तों सी तो दिया हुआ है वन फिफ्टी म्यू एफ, लेकिन हमको ओमेगा निकालना होगा। और ओ, और ओ, ओमेगा हम कैसे निकालेंगे ये दे, दे, दे देखते हैं हम कि दोस्तों आपको दिया हुआ है E is equal to E naught sine omega T, ये आपकी एक स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है वोल्टेज के लिए। और आपको दोस्तों वोल्टेज दिया हुआ है E is equal to thirty six sine one twenty pi T. तो फिर यहाँ से आपको देख के ही समझ में आ रहा है कि जो ओमेगा टी की वैल्यू है वो आपकी है वन ट्वेंटी पाई टी। तो ये यहाँ से दोस्तों आपकी ओमेगा की वैल्यू है वन ट्वेंटी पाई। जो आपका टाइम का कोएफिशिएंट होता है वही आपका ओमेगा होता है। तो अब हमें ओमेगा भी मिल, मिल चुका है। आई नॉट के लिए आप करेंगे E naught upon X C और E naught upon one by omega C, यानी कि ये ओमेगा सी ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो E naught into omega into C. हमारे पास ई नॉट भी है दोस्तों और सी भी है। ये यहाँ से आप ई नॉट भी देख सकते हैं, ई नॉट आपका थर्टी सिक्स हो जाएगा। तो आप थर्टी सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे ओमेगा से, ओमेगा है आपका वन ट्वेंटी पाई, अप्रॉक्सीमेट निकालना है इसलिए मैं पाई को थ्री ले लेता हूँ, और आपका सी है वन फिफ्टी माइक्रो फैराड।
यानी कि माइक्रो यानी कि टेन की पावर माइनस सिक्स। तो फिर अब हम को इसको अप्रॉक्सीमेट करना होगा। तो फिर दोस्तों ये आप इस टेन को और इस टेन को बाहर निकाल लीजिए, तो फिर ये आपका हो जाएगा thirty six into twelve into three into fifteen into ten की power minus six plus two यानी कि माइनस फोर। तो फिर अब दोस्तों आप यहाँ से ट्वेल्व इंटू थ्री आपका थर्टी सिक्स हो जाएगा और आप ये twelve nine six into fifteen into ten की पावर माइनस फोर, तो फिर ये दोस्तों आपका अप्रॉक्सीमेटली आपका ये आता है दोस्तों nineteen four four four, nineteen nine four four approximately आता है। तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों ट्वेंटी थाउजेंड इंटू टेन की पावर माइनस फोर यानी कि आपका टू एम्पेयर ये आपका हो जाएगा अप्रॉक्सीमेटली। तो फिर ये आंसर आपका हो जाएगा टू एम्पेयर। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, ये, ये, ये कंसेप्ट पसंद आया और ये अप्रोच पसंद आया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आपको डिस्क्रिप्शन में अगर आप जाएँ तो आपको एक JEE PYQs की लिंक मिलेगी, जिससे आप हमारे जेई के केमिस्ट्री और फिजिक्स के ऐसे ही कंसेप्चुअल छोटे-छोटे वीडियोस दे सकते हैं टू से फाइव, फाइव मिनट्स की। Keep learning with Abhinav, subscribe जरूर कीजिएगा चैनल को ताकि हम ऐसे ही क्वालिटी कंसेप्ट सब तक पहुंचा सकें। Thanks for watching, keep learning. The more you share the more you get. Thanks for watching.